जय माता दी दोस्तों, world best magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे santan saptami का व्रत साल 2024 में कब रखा जाएगा और पूजा का शुभ मुहूर्त क्या रहेगा, सप्तमी तिथि कब शुरू होगी और कब समाप्त होगी। साथ ही हम आपको बताएंगे santan saptami की पूजन सामग्री और सरल पूजा विधि क्या है। पूरी जानकारी के लिए लास्ट तक वीडियो को जरूर देखें। लेकिन अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें। साथ ही इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, भाद्रपद माह के शुक्ल पक्ष की सप्तमी तिथि को santan saptami का व्रत रखा जाता है। इसे मुक्ताभरण सप्तमी या ललिता सप्तमी के नाम से भी जानते हैं। दोस्तों, इस दिन भगवान शिव और माता पार्वती जी की पूजा की जाती है। इस दिन महिलाएं अपनी संतान के लिए व्रत रखती हैं। मान्यता है कि इस दिन का व्रत करने से निसंतान महिलाओं को भी संतान की प्राप्ति होती है। ये व्रत संतान की दीर्घायु और उनके दुखों का नाश करने वाला है और उनको आरोग्य की प्राप्ति देने वाला है। इस दिन व्रत रखने से उत्तम संतान की प्राप्ति होती है। संतान के अच्छे स्वास्थ्य और उसकी लंबी आयु की कामना के साथ इस व्रत को किया जाता है। ये व्रत संतान का सदा ही शुभ करता है। इस व्रत को करने से सुख और सौभाग्य में भी वृद्धि होती है। आपको बता दें कि ये व्रत महिला और पुरुष अर्थात माता-पिता दोनों मिलकर अपने संतान के सुख के लिए रख सकते हैं।
तो चलिए जानते हैं कि साल 2024 में santan saptami का व्रत कब रखा जाएगा। तो आपको बता दें कि सप्तमी तिथि की शुरुआत 9 सितंबर 2024 की रात को नौ बजकर तिरपन मिनट पर होगी और सप्तमी तिथि की समाप्ति 10 सितंबर 2024 की रात को ग्यारह बजकर ग्यारह मिनट पर हो जाएगी। तो उदया तिथि की मान्यता के अनुसार santan saptami का व्रत 10 सितंबर 2024 दिन मंगलवार को रखा जाएगा। और बात करें पूजा के शुभ मुहूर्त की, तो आपको बता दें कि santan saptami की पूजा दोपहर में करना श्रेष्ठ माना जाता है। तो इस दिन अभिजीत मुहूर्त सुबह ग्यारह बजकर तिरपन मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर तैंतालीस मिनट तक रहेगा। और इस दिन विजय मुहूर्त दोपहर दो बजकर बाईस मिनट से लेकर दोपहर तीन बजकर बारह मिनट तक रहेगा। तो आप इन शुभ मुहूर्त में santan saptami की पूजा कर सकती हैं। और इस दिन राहु काल का समय दोपहर तीन बजकर पच्चीस मिनट से लेकर शाम चार बजकर अट्ठावन मिनट तक रहेगा। दोस्तों, राहु काल अशुभ समय होता है। आप इस समय santan saptami की पूजा भूल कर भी ना करें।
चलिए अब जानते हैं कि santan saptami की पूजन सामग्री क्या है। दोस्तों, इसमें भगवान शिव, माता पार्वती की मूर्ति या फोटो की आवश्यकता होती है। साथ ही लकड़ी की चौकी या पटा चाहिए, उस पर बिछाने के लिए लाल रंग का वस्त्र, कलश, अक्षत, रोली, चंदन, मौली, श्वेत वस्त्र, केले का पत्ता, आम का पत्ता, फल, फूल, नैवेद्य में साथ साथ मीठी पूड़ी या पुए, धूप, दीप, घी, कपूर, सुपारी, नारियल, लौंग, सुहाग का सामान, सूती धागा और सोने की चांदी या छल्ला या चूड़ी आदि जो santan saptami की पूजा के लिए बनवाई जाती हैं। इन सभी चीज़ों की आवश्यकता आपको पूजा में पड़ेगी। जो महिला व्रत रखेगी वह santan saptami के दिन प्रातःकाल सुबह जल्दी उठकर स्नान आदि करने के बाद स्वच्छ वस्त्र धारण करें। इसके बाद सूर्य नारायण को जल अर्पित करें। फिर भगवान शिव और माता पार्वती की पूजा करें। इसके बाद पूजन की तैयारी करें। सबसे पहले भोग प्रसाद बना लें। ध्यान रखें कि जब तक santan saptami की पूजा ना हो जाए तब तक आप निर्जल और निराहार रहेंगी। फिर शुद्धता के साथ प्रसाद व भोग तैयार करें। इसमें आप खीर पूड़ी या गुड़ के पुए या कहीं-कहीं मीठी पूड़ी बनाई जाती हैं, तो जो भी आपके यहाँ भोग प्रसाद बनता है आप उसे बना लें। और santan saptami की पूजा दोपहर तक कर लेनी चाहिए, यही श्रेष्ठ रहता है। पूजा के लिए पूजा स्थल को गंगा जल छिड़क कर शुद्ध कर लें। अब चौक पूरें। इसके बाद लकड़ी की चौकी पर लाल व सफ़ेद रंग का वस्त्र बिछा दें। इसके बाद भगवान शिव, माता पार्वती जी की मूर्ति या प्रतिमा स्थापित करें। साथ ही कलश की स्थापना भी करें। कलश पर स्वास्तिक का चिन्ह बना लें और कलश के मुख पर मौली बांध दें। कलश में जल भर लें। उसमें एक हल्दी की गांठ, सुपारी, सिक्का, अक्षत आदि डाल दें। अब आम के पांच पल्लव लगाकर उसके ऊपर चावल भरी कटोरी रख दें और दीप प्रज्वलित कर दें। अब भगवान शिव पार्वती की विधिवत पूजा अर्चना करें। माता पार्वती को सुहाग का सामान भी अर्पित करें। इसके बाद जो आपने चूड़ी या छल्ला santan saptami की पूजा के लिए बनवाया है उसे शुद्ध करें। उसे गंगा जल व दूध व दूर्वा से धो लें। उसके बाद साफ जल से धोने के बाद अच्छे से पोंछकर उसे पुए के ऊपर रख दें। फिर उसका भी पूजन करें। उसमें हल्दी, रोली का टीका लगाएं, अक्षत अर्पित करें, फूल माला चढ़ाएं, धूप दिखाएं। और जिन लोगों के पास चूड़ी या छल्ला नहीं है तो वह लोग इसमें सूती धागा या कलावा या मौली में सात गांठें लगाकर उस धागे को पूजा में रख सकते हैं और धागे का भी पूजन करें। पूजा समाप्त होने के बाद ये चूड़ी या छल्ला या धागा महिलाएं दाहिने हाथ में बांधती हैं।
इसके बाद संतान सप्तमी की कथा जरूर सुनें और फिर आरती करके विधिवत पूजा को संपन्न करें। और भोग में सात सात पूड़ी व पुए जो भी बनाए हैं वही चढ़ाए जाते हैं। और पूजा के बाद जो सात पुए आपने भगवान को चढ़ाए हैं वे किसी ब्राह्मण को दान दिए जाते हैं और दूसरी सात पूड़ी स्वयं खाई जाती हैं और इसी से व्रत खोला जाता है। यदि आप ये पूड़ी खुद नहीं खा पा रही हैं तो आप अपने पति को भी खिला सकती हैं, बाकी अन्य किसी को आप ये पूड़ी नहीं खिलाएंगी, इस बात का आपको ध्यान रखना है। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी ज़रूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल है तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।